हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Defence Guru G. मैं तहे दिल से आप लोगों का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं आप सभी फिट हैं, वेल हैं, फाइन हैं और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। ठीक है, आशा करता हूं कि आप लोग बहुत ज़बरदस्त मेहनत कर कर एग्जाम को पूरा मतलब फाड़ने के उसमें है, वो वाला फाड़ना नहीं, वो वाला फाड़ना। ठीक है, तो दोनों में अंतर है ना, आपने पेपर उठाया उसको फाड़ दिया, और एक होता है भाई आपने क्रैक कर दिया। क्या कर दिया? क्रैक कर दिया। तो मैं चाहता हूँ आप क्रैक करें एग्जाम को। क्या करें मेरे बच्चे? क्रैक करें। ठीक है, मेरा लाल पेन, मेरा लाल पेन लेते हैं और शुरू करते हैं। ठीक है, लेके प्रभु का नाम शुरू करते हैं। ठीक है, चलो Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको जो डे टू डे की अपडेट्स है वो मिलती रहे। ये माइक का जो वायर है भाई मेरे, ये बड़ा परेशान करता है कई बार। चलो हम्म, तो ये आपको जो डे टू डे अपडेट्स हैं वो मिलती रहें। ठीक है, तो ये भी आप देख लीजिएगा, आप लोग उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर पसंद आती है तो उसे लाइक ज़रूर करें। ठीक है बेटा, बिना लाइक किए हुए ना जाएं। और तीसरी बात कि अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई आपने शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो ज़रूर वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आपको जो भी हेल्प चाहिए वो औरों को जो हेल्प चाहिए वो भी उनको प्र-, आ, मिलती रहे। ठीक है, फ्री है सब कुछ, फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो भैया सबको हेल्प मिलनी चाहिए ना। ठीक है, चलें आज जो हमारा लेक्चर है वो बच्चों की डिमांड पर है, दैट इज फिक्स preposition. क्या है? फिक्स preposition. <clears throat> ये बच्चों की डिमांड थी, आप लोगों की डिमांड थी कि सर फिक्स preposition करवा दीजिए। मैं इस चैप्टर को भी क्लियर कर देता हूं आप लोगों को। फिक्स preposition सीखने से पहले मैं आपको दो चीज़ें से इंट्रोड्यूस करवा देता हूं, दैट इज फ्रेजल वर्ब। ये बार आपने सुना होगा, फ्रेजल वर्ब आपने सुना होगा, एक आपने सुना होगा प्रीपोजिशनल फ्रेज जो बिल्कुल फिक्स होते हैं, फिक्स प्रीपोजिशंस। ये दो चीजें आपने सुनी होगी। इन दोनों चीजों में अंतर क्या होता है? इन दोनों चीजों में अंतर क्या होता है? अगर मायना चेंज हो जाए किसी भी सेंटेंस का, अगर मायना चेंज हो जाए, कहने का क्या मतलब है, अगर ये यूज हो, फ्रेजल वर्ब किसी में यूज होता है तो सेंटेंस का मायना चेंज हो जाता है। लेकिन अगर मायना चेंज नहीं होता, that is called fix preposition. यानी कहने का क्या मतलब है, देखो ध्यान से, फ्रेजल वर्ब क्या है, जैसे गेट बैक। अगर मैंने कहा get back to the school, अब get back school, get back to the school का क्या मतलब होता है? रिटर्न टू द स्कूल, है ना, रिटर्न टू द स्कूल, यानी इसका मतलब कुछ और आया, इसका मतलब कुछ और आया। यानी कहने का मतलब क्या है, ये सेंटेंस में जैसे ही यूज हुआ इसने अपने मीनिंग को कन्वर्ट कर दिया। कैसे? गेट समथिंग बैक। अब गेट बैक या गेट समथिंग बैक में मतलब तो वही हो गया ना यार, रिटर्निंग समथिंग। लेकिन यहां इसका मतलब क्या आता है, गेट समथिंग में एक नया वर्ड जुड़ गया समथिंग, और इसने इसका मायना क्या बना दिया, receive something you had before. यानी कहने का क्या मतलब है, जो तुम्हारे पास कुछ था वो तुमने कुछ दिनों के लिए किसी सामने वाले को दे रखा था, अब वो सामने वाले से तुमने वापस ले लिया। यानी कहने का क्या मतलब है, गेट समथिंग बैक का क्या है, receive something you had before, यानी जो पहले था लेकिन वो आपने कुछ दिनों के लिए सामने वाले को दे रखा था, अब वो वापस ले लिया। Get back at somebody, get back at somebody, देखो गेट बैक एट समबडी सारे क्या हैं, गेट बैक गेट बैक के हैं, लेकिन सबके मायने चेंज हो रहे हैं। गेट बैक एट समबडी का मतलब होता है रिटेलिएट या टेक रिवेंज, और उसे बदला लेना। क्या लेना? बदला लेना। देखो मैंने कहा ना आपको, यहाँ क्या हो रहा है, अगर मैं इसको ढंग से इन सेंटेंसेस को देखूं, अगर मैं ध्यान से फ्रेजल वर्ब को देखूं तो सब में get back, get back, get back लगा हुआ है, इसमें भी गेट बैक है, गेट बैक। तो मेरे ख्याल से तो भैया इसका मतलब तो एक ही होना चाहिए था, लेकिन जहां पर भी ये सेंटेंस में यूज होते हैं, अगर आपने नोटिस किया हो तो ये अपने मायने को चेंज कर देते हैं, उसे कहा जाता है फ्रेजल वर्ब। यानी ऐसे फ्रे-, अ, ऐसे वर्ब्स या ऐसे फ्रेजल वर्ब्स जो सेंटेंस में घुस जाते हैं और घुसने के बाद उसके सेंटेंस के मायने को प-, अ, कन्वर्ट कर देते हैं, चेंज कर देते हैं, that is called phrasal verbs. और जो एज इट इज रहते हैं, यानी यूज हुए लेकिन एज इट इज रहे, those are called fixed preposition. उनको हम क्या बोलते हैं, फिक्स्ड प्रीपोजिशंस बोलते हैं। और फिक्स्ड PREPOSITION सीखने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं कि दु-, अ, जो भैया हम लोग फिक्स्ड PREPOSITION सीखेंगे, ऐसे नहीं सीखेंगे सीधा हमने किया, हम लोग सीखेंगे with the help of fill in the blanks. हम लोग कैसे सीखेंगे, फिल इन द ब्लैंक्स की मदद से सीखेंगे, ठीक है। हमारा मेन पर्पस क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स की। चलो पहले वाला देखते हैं। द टीचर इज एवर्स, क्या है वर्ड एवर्स, क्या है, the teacher is averse dash new ideas. Teacher क्या है, एवर्स है न्यू आइडियाज के, तो विद आएगा, टू आएगा, इन आएगा या फॉर आएगा। मैंने आंसर सबके ऑलरेडी उनके साथ दे रखे हैं, इसमें ज्यादा मैं आप लोगों से समय नहीं लूंगा क्योंकि ये चैप्टर ऐसा है जिसको बस क्विकली हम लोग समझाएंगे और क्विकली इस पर वर्कआउट करेंगे। The teacher is averse, averse का मतलब क्या होता है पहले ये सीखो। एवर्स का मतलब होता है टू डिसलाइक। क्या मतलब होता है एवर्स का, डिसलाइक, है ना। मतलब कहने का क्या मतलब है, रूढ़िवादी हम कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं हम, रूढ़िवादी कह सकते हैं। भाई जो आदमी पुरानी, रूढ़िवादी क्या है, जो आदमी पुरानी सोच पर निर्भर हो, दैट इज रूढ़िवादी, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, रूढ़िवादी बोलते हैं। तो उसको नए आइडियाज पसंद नहीं आएंगे। तो एवर्स का, एवर्स के साथ एक फिक्स PREPOSITION का इस्तेमाल होता है, that is, that is, that is कौन सा, दैट इज कौन सा, टू वाला। कौन सा मेरे बच्चे, टू वाला। यहां किसका इस्तेमाल होगा, टू। यानी क्या कह रहा है द टीचर, ये फिक्स है, आप इसको चेंज नहीं कर सकते। और देखो कमाल की बात, एवर्स का जो मायना है डिसलाइक वो वही रहा। यानी ये क्या कहता है, the teacher is averse to new ideas, the, uh, the person, the mummy, uh, the mother is averse to his child's behavior. यानी म-, जो माँ है अपने चाइल्ड के बिहेवियर को डिसलाइक कर रही है, वो किसी कारण से उसको डिसलाइक कर रही है, उसको अच्छा नहीं लग रहा है कि वो परिवर्तन कर रहा है अपने लाइफ में, ना, उसको अच्छा नहीं लग रहा। तो मतलब उसका वही रहा, वो सेंटेंस में घुसा तो भी मतलब वही रहा, उसका मतलब चेंज नहीं हुआ, लेकिन PREPOSITION जो इसके साथ फिक्स यूज होता है दैट इज टू। और इसके जैसा ही एक और अगर हम करें, मान लो the teacher is averse to new ideas, तो यहाँ एवर्स का क्या मतलब हो गया, नॉट लाइकिंग समवन, किसी को पसंद नहीं करना या पुरानी सोच रखना, ठीक है। सेकंड देखो, after the death of her husband, उसके मरने, उसके पति के मरने के बाद, she has been accustomed dash sufferings and hard work. Accustomed क्या वर्ड आता है, एकस्टम्ड। तो एकस्टम के साथ किसको, एकस्टम किसको बोलते हो, एकस्टम आप किसको बोलते हो, आप बोलते हो आदत को। क्या बोलते हो, आदत को। हम क्या कह सकते हैं, हैबिट। क्या बोल सकते हैं हम इसको, हैबिट, ठीक है।
ठीक है, हैबिट। अब क्या है, after the death of a husband she has been accustomed dash suffering and hard work. इसके बाद कौन सा फिक्स प्रीपोजिशनल यूज होता है, मैं बताता हूं आपको कौन सा यूज होता है, एकस्टम्ड टू। कौन सा होता है मेरे बच्चे, एकस्टम्ड टू। यानी क्या है, after the death of her husband she has been accustomed to sufferings and hard work. अब उसे आदत हो गई थी किसकी, सफरिंग्स की, यानी अब वो दुखों का पहाड़ उस पर टूट पड़ा था और मेहनत अब वो कर रही थी। अब जितनी जो संसार की जितनी भी कटु सत्य थे या संसार की जो बुरी चीजें थी उसके ऊपर पड़ रही थी आके, और अब उसे क्या हो गई थी, उसकी आदत हो गई थी। तो एकस्टम्ड का मतलब क्या है, आदत। और जब ये सेंटेंस में घुसा तो भी मतलब क्या रहा, आदत। अब इस जैसे और देखो, मैंने कहा था ना मैं आपको एक के साथ कई सारे सिखाऊंगा। एकस्टम के साथ टू का इस्तेमाल होता है, हैबिचुएटेड के साथ ऑफ का इस्तेमाल होता है, याद रखिएगा। हैबिचुएटेड का भी मतलब क्या होता है, आदत। देखिए दोनों शब्दों का मतलब क्या है, आदत, और दोनों ही फिक्स PREPOSITION कैरी करते हैं, लेकिन अंतर यह है कि एकस्टम कैरी करता है टू को और हैबिचुएटेड कैरी करता है ऑफ को। समझ में आया आपको अंतर क्या समझ में आया आपको? एकस्टम्ड कैरी करता है टू को, हैबिचुएटेड कैरी करता है ऑफ को। तो क्या हो गया यहां पर, एकस्टम्ड टू, हैबिचुएटेड ऑफ, और दोनों का ही मतलब क्या है, आदत। अगर मैं कहूंगा after the death of her husband she has been habituated dash suffering and hard work, dash suffering and hard work, तो हैबिचुएटेड यूज किया, हैबिचुएटेड के साथ किसका इस्तेमाल होता है मेरे बच्चे, ऑफ का। लेकिन कमाल की बात क्या है, दोनों का ही मतलब आदत और दोनों ही यूज हुए तो दोनों ने अपने मायने को चेंज नहीं किया। जैसे you are accustomed to drinking, तुम किसके आदी हो, पीने के आदी हो। मैं कहूंगा you are habituated dash drinking, तो you are habituated of drinking, तुम किसके आदी हो, पीने के आदी हो। You are habituated of smoking, तुम किसके आदी हो, तुम धुएं धूम्रपान के आदी हो। किसके हो, धूम्रपान के आदी हो। समझ में आया ना आपको, समझ में आया ना? चलिए, The employees regretted that they could not comply dash request of the manager. अब comply का मतलब क्या होता है, comply का मतलब क्या होता है, comply का मतलब होता है to to follow the rules, यानी पालन करना। सीधा सा मतलब क्या है इसका, किसी भी चीज का क्या करना, पालन करना, आदेश का पालन करना, किसी रूल को फॉलो करना, है ना। तो सारी चीजें किसमें आ जाती है, पालन करने में आ जाती है। तो क्या है, द एम्प्लॉयज रिग्रेटेड, रिग्रेटेड का क्या मतलब होता है, उन्हें अब बुरा लग रहा है, यानी वो पश्चाताप कर रहे हैं। किस चीज का पश्चाताप कर रहे हैं कि they they could not comply the request of the manager, कि जो मैनेजर की रिक्वेस्ट थी या मैनेजर की डिमांड थी या मैनेजर की जो भी मतलब इच्छा थी वो उस पर उतर नहीं सके। कहने का क्या मतलब है, कुछ मैनेजर ने भी डिमांड की होगी कि आज हमारा जो भैया देखिए मैनेजर ने मीटिंग उठाई, बोला कि भैया अब हमारा जो एम है ना, इस टारगेट है इस महीने का वो सत्रह लाख का टारगेट है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम सिर्फ सात लाख का टारगेट पूरा कर पाए। तो अब आपको क्या लग रहा है, बुरा लग रहा है कि वो दस लाख का टारगेट हम पूरा नहीं कर पाए, इसकी वजह से हमारा जो मैनेजर है वो हमसे रूठ गया है। तो आप उनके रूल फॉलो नहीं कर पाए, उनके आइडियाज को जो पालन है, उनके आइडियाज का जो फॉलो है वो नहीं कर पाए, है ना। तो यहाँ कंप्लाई के साथ फिक्स PREPOSITION क्या आती है? कंप्लाई के साथ आती है मेरे बच्चे विद। और इसके साथ मिलते जुलते वर्ड कौन से हैं कंप्लाई के साथ मिलते जुलते? वो है स्टिक और अबाइड। तीनों का ही मतलब क्या है? कंप्लाई, स्टिक और अबाइड, तीनों का ही मतलब क्या है? पालन करना। क्या है? रूल्स को फॉलो करना, या हम कह सकते हैं पालन करना। लेकिन, लेकिन तीनों के साथ जो फिक्स PREPOSITIONS लगेंगे वो अलग लगेंगे। कौन कौन से लगेंगे? अगर यहां आता कंप्लाई तो कंप्लाई विद द रिक्वेस्ट, क्या लगेगा मेरे बच्चे? कंप्लाई विद द रिक्वेस्ट। और अगर यहां आता स्टिक तो स्टिक टू द रिक्वेस्ट, क्या आता मेरे बच्चे? स्टिक टू द रिक्वेस्ट। और अगर यहां आता अबाइड तो अबाइड बाय द रूल्स, हम बोलते हैं ना अबाइड बाय द रूल्स, वो बंधा हुआ है किनसे, वो पालन करता है किसका? रूल्स का, तो अबाइड बाय क्या आएगा मेरे बच्चे? अबाइड बाय। तो क्या आ गया देखो, तीनों, तीनों का मतलब क्या है? तीनों का मतलब है टू फॉलो द रूल्स, तीनों का मतलब है पालन करना, आज्ञा का पालन करना। और तीनों के साथ ही अलग अलग प्रीपोजिशनल, आ, वो यूज हो रहे हैं, वो कौन कौन से? विद, टू, बाय। कंप्लाई के साथ विद, स्टिक के बाद टू, अबाइड के बाद बाय। जैसे he is stick to the rules, he is stick to the rules, यानी वो किसके चिपका हुआ है? रूल्स के चिपका हुआ है, यानी वो किसको फॉलो करता है? रूल्स को फॉलो करता है, ठीक है। और इसने अपना मायना भी चेंज नहीं किया, इन्होंने सेंटेंस में आने के बाद इनका जो मीनिंग था वो कन्वर्ट नहीं किया, इन्होंने, आ, जो फ्रेजल वर्ब्स थे उनकी तरह किसी भी चीज को चेंज नहीं किया, ठीक है। चलें नेक्स्ट पर। Police arresting him as he was addicted dash gambling. Addicted सबसे कॉमन है, सबसे ज्यादा आता है, एडिक्टेड सबसे ज्यादा कॉमन है। एडिक्टेड के बाद जो फॉलो होता है दैट इज टू। एडिक्टेड का भी मतलब क्या होता है? आदत। क्या होता है एडिक्टेड का मतलब? आदत। क्या होना? हैबिचुएटेड ऑफ, हैबिचुएटेड ऑफ। और एडिक्टेड का मतलब क्या है? आदत। एडिक्टेड के साथ किसका इस्तेमाल होता है? टू का इस्तेमाल होता है मेरे बच्चे। देखो इससे पहले हम लोगों ने किया था, इससे पहले हम लोगों ने किया था एकस्टम्ड, इसका भी मतलब क्या होता है? आदत, हैबिचुएटेड। और यहीं पर क्या आ गया? यहीं पर क्या आ गया? एडिक्टेड आ गया। यहां पर क्या आ गया मेरे बच्चे? एडिक्टेड आ गया। क्या आ गया? एडिक्टेड आ गया। और एडिक्टेड के साथ किसका इस्तेमाल होता है? टू का इस्तेमाल होता है। आ गया ना समझ में? आदती है ना, किसका एडिक्टेड है? He is, she is addicted to drinking. हर बार ही क्यों लिखूं भाई, मैं शी भी लिखूंगा। She is addicted to drinking, वो किसकी आदी है? दारू की आदी है, यानी ड्रिंकिंग की आदी है, यानी स्मोकिंग की आदी है, ठीक है। चले नेक्स्ट पर, चलो <clears throat> ये देखो, as the new system is accessible dash people easily, it can be easily hacked. क्या है, पहले इसको समझते हैं सेंटेंस को। As the new system is accessible dash people easily, it can be easily hacked. कहने का क्या मतलब है, वो जो लोग हैं उनके लिए बहुत इजीली एसेसिबल है, है ना, इजीली एसेसिबल है, यानी कहने का मतलब क्या है, वो अवेलेबल है, उसकी अवेलेबिलिटी है। क्या है? उसकी अवेलेबिलिटी है। तो पीपल कैन इजीली, मतलब उसका फायदा उठा सकते हैं ना, it can easily be hacked. तो अब क्या है, लोग उसको इजीली हैक भी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? हैक भी कर सकते हैं उसको। लोग क्या कर सकते हैं मेरे बच्चे? हैक भी कर सकते हैं ना। तो अब यहाँ एसेसिबल का क्या मतलब है? एसेसिबल का मतलब है अवेलेबिलिटी, अवेलेबिलिटी कि अवेलेबल है या नहीं, अवेलेबिलिटी।
ठीक है, तो अवेलेबिलिटी के साथ यानी एक्सेसिबल के साथ क्या आता है, टू आता है। और इसी का एक वर्ड होता है जो एक्सेस होता है, दैट इज टू होता है। तो एक्सेस और एक्सेसिबल का मतलब क्या होता है, अवेलेबल। एक्सेस का मतलब अवेलेबल और एक्सेसिबिलिटी का मतलब अवेलेबिलिटी। तो दोनों के साथ ही फिक्स PREPOSITION यूज होता है, और वो कौन सा होता है, टू यूज होता है मेरे बच्चे। कौन सा यूज होता है, टू का इस्तेमाल होता है। एग्जाम्पल देखिए, there is an easy access to this building. कहने का क्या मतलब है, अब यहां से एक्सेस का क्या मतलब चलता है, एंट्रेंस का पता चलता है। किसका पता चलता है, एंट्रेंस का पता चलता है। ठीक है, कि भाई इस बिल्डिंग में, बिल्डिंग में घुसने के लिए बहुत इजीली एक्सेस है। कहने का मतलब है इस बिल्डिंग में घुसने के लिए जो एंट्रेंस है बहुत इजी है, there is no difficulty, uh, in entering the building. हमें कोई मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ेगा, हम इजीली इस बिल्डिंग में एंटर कर जाएंगे, हम इजीली इस बिल्डिंग में एंटर कर जाएंगे। ठीक है, तो there is an easy access. Access के साथ किसका इस्तेमाल होता है, टू का यूज होता है। The annual exam of the school will begin just prior dash the annual function. क्या कहता है ये, देखो इसको समझो, क्या कहता है, the annual exam of the school will begin just prior the annual function. Prior का मतलब होता है पहले, है ना। तो अब ये क्या कहता है, प्रायर मतलब पहले, तो अब क्या होगा, प्रायर का मतलब क्या होता है, प्रायोरिटी बेस पर। प्रायोरिटी बेस पर यानी आप चॉइस ही पे चल रहे हैं, चॉइस पे चल रहे हैं। क्या है मेरे बच्चे, चॉइस पे चल रहे हैं। किस पे चल रहे हैं, चॉइस पे। तो प्रायर के साथ किसका इस्तेमाल होगा, देखो ध्यान से, प्रायर के साथ टू का इस्तेमाल होगा। किसका इस्तेमाल होगा, prior to the annual function, यानी the annual exam of the school will begin just prior to the annual function, यानी एनुअल फंक्शन से जस्ट पहले ही शुरू होंगे वो। अब इसके जैसे और वर्ड कौन-कौन से हैं जिसके साथ टू का इस्तेमाल होता है, जैसे junior to, he is junior to me, यानी वो मेरे से छोटा है। He is senior to me, यानी वो मेरे से बड़ा है। He prefers tea than coffee, या हम कह सकते हैं he prefers tea to coffee, यानी वो प्र-, चाय, अ, प्रीफर करता है बजाय कॉफी के। या हम कह सकते हैं posterior, posterior, superior, inferior, ulterior और क्या है एक्सटीरियर, इंटीरियर, इनके साथ फिक्स PREPOSITION यूज होता है, दैट इज टू। कौन सा यूज होता है, दैट इज टू। क्या है, junior to, senior to, prefer to, posterior to, superior to, inferior to, ulterior to, exterior to और इंटीरियर टू। जैसे I prefer coffee to tea, मैं कॉफी प्रेफर करूंगा बजाय चाय के। I prefer tea, coffee to tea, दोनों ही चीज मुझे पसंद है, दोनों ही चीज मुझे पसंद है, लेकिन मैं ज्यादा प्रेफर कर, किसको करूंगा, प्रेफरेंस किसको ज्यादा दूंगा, मैं कॉफी को ज्यादा प्रेफरेंस दूंगा बजाय चाय के। ठीक है, तो यहां पर क्या है, प्रायर के साथ किस फिक्स PREPOSITION का इस्तेमाल होता है, दैट इज टू। किसका, टू का। ठीक है, चलें आगे चलते हैं हम लोग। चलो अगला क्या कहता है, सातवां क्या कहता है, सातवां कहता है my dear wife has the most beautiful eyes the God has ever bestowed dash a person.
बेस्टॉड का मतलब क्या होता है? किसी को प्रदान करना। क्या करना? प्रदान करना, किसी को देना, है ना। अब क्या कहता है, मेरी जो प्यारी पत्नी है उसकी आंखें जो हैं इतनी प्यारी हैं, इतनी जबरदस्त आंखें हैं जो भगवान ने उसको गिफ्ट करी है ना, भगवान ने उसको प्रदान करी है। अब भगवान ने उसको क्या प्रदान किया? ब्यूटीफुल आंखें। तो बेस्टाउड के साथ क्या आना चाहिए? बेस्टाउड के साथ दो आ सकते हैं, दैट इज ऑन या अपॉन। यानी यहां पर ऑन भी सही है और अपॉन भी सही है। क्या है? ऑन भी सही है और अपॉन भी सही है। अब एक और वर्ड है जिसका मतलब है प्रदान करना, that is confer. That is confer. Confer के साथ विद आता है, ऑन आता है, लेकिन दोनों में अंतर होता है। क्या होता है? दोनों में अंतर होता है। पहले बेस्टाउड का समझ लो। बेस्टाउ के साथ क्या आता है? ऑन और अपॉन। ये दोनों ही केसेस में एक जैसा रहता है। आप अगर अपॉन आएगा तो अपॉन कर देना, ऑन आएगा तो ऑन कर देगा। यानी क्या है, my dear wife has the most beautiful eyes the God has ever bestowed on a person. यानी भगवान ने जो प्रदान करी है आज तक के लोगों को, उनमें सबसे जो मतलब बोलते हैं ना, सबसे ब्यूटीफुल आंखें भगवान ने मेरी पत्नी को दे रखी हैं। ठीक है, कहने का मतलब ये है। अब कन्फर पे आ जाओ, दोनों का मतलब एक है, प्रदान करना, लेकिन कन्फर के साथ जो आपके जो यूज हो रहे हैं PREPOSITION, वो कौन से यूज हो रहे हैं? फिक्स PREPOSITION विद का इस्तेमाल हो रहा है और ऑन का इस्तेमाल हो रहा है। पहले इसको समझते हैं कि विद के साथ कन्फर का क्या मतलब है, ऑन के साथ कन्फर का क्या मतलब है। मैं एक सेंटेंस देता हूं, the title of Bapu was conferred on Mahatma Gandhi. The title of Bapu, अब देखना ध्यान से, टाइटल ऑफ बापू पहले आया है और यह प्रदान किया गया है किसको? महात्मा गांधी को। यानी जिसको प्रदान किया गया है वो दूसरे नंबर पर है। कहने का क्या मतलब है, पहले क्या आया है? टाइटल आया है। ये जो, ये इसको क्या बोलते हो आप? इसको बोलते हो टाइटल। क्या बोलते हो मेरे बच्चे? टाइटल। क्या बोलते हो? टाइटल बोलते हो। ठीक है, ये टाइटल है आपका। और ये क्या है? पर्सन जिसको वो टाइटल दिया गया है। अब मैंने यहां किसके साथ, कन्फर्ड के साथ किसका इस्तेमाल किया है? ऑन का इस्तेमाल किया है। ठीक है, अब दूसरा सेंटेंस देखो, Rahul was conferred with knighthood. यहां पर पर्सन पहले आ गया और जिस जो उपाधि है यानी जो टाइटल है वो दूसरे नंबर पे आ गई। समझे आप मेरी बात को, मैं क्या कहना चाहता हूं? अब आ गया होगा ना आपको समझ में, बिल्कुल खेल समझ में आ गया आपको। मैंने खेल खत्म कर दिया, मैंने आपके लिए खेल क्या कर दिया? खत्म कर दिया। क्या खत्म किया मैंने आपके लिए? जब आपका टाइटल पहले आ जाए और पर्सन बाद में आ जाए तो कन्फर्ड ऑन लगा देना। क्या करोगे? टाइटल पहले पर्सन बाद में। फिर से याद करो, टाइटल पहले पर्सन बाद में तो कन्फर्ड ऑन लगा देना। टाइटल बाद में पर्सन पहले तो विद लगा देना। ठीक है, क्या लगाओगे? टाइटल बाद में पर्सन पहले तो क्या लगा दोगे मेरे बच्चे? विद लगा दोगे। विद किसके लिए? टाइटल के लिए, यानी विद में किसको इंपॉर्टेंस दी गई है? विद नाइटहुड, है ना, यहां टाइटल को दी गई है। और ऑन के साथ पर्सन, यानी ऑन महात्मा गांधी, ऑन के साथ पर्सन, विद के साथ टाइटल, ऑन के साथ पर्सन, विद के साथ टाइटल। मैं आशा करता हूं आपको याद हो गया होगा, लाइक कर देना चैनल को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। It does not matter whether the movie is in Hindi और English, I am dash home with both the language. यानी मैं बहुत कंफर्टेबल हूँ, I am dash home. मैं कहना क्या चाहता हूँ, I am dash home with both the language, यानी मैं बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हूँ दोनों ही लैंग्वेजेस के साथ। तो यहाँ क्या आता है, हम इसके लिए इस्तेमाल करते हैं एट होम। क्या कहते हैं हम? At home. At, at home का क्या मतलब होता है बेटा? टू बी कंफर्टेबल। क्या मतलब होता है? कंफर्टेबल। जब हमें पता होता है ना कि हम कंफर्टेबल हैं, we are in a comfort zone, in that case we use at home. हम उसी केसेस में क्या इस्तेमाल करते हैं? एट होम का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। जैसे कहा मम्मी ने कहा फील एट होम बेटा, या मन आंटी ने कहा, मतलब तुम किसी अपने दोस्त को बुलाने गए थे तो तुम आ, दोस्त था नहीं, दो मिनट के लिए कहीं बाहर गया था, तो उसकी मम्मी ने तुम्हें बिठा लिया, उसने कहा, मम्मी ने कहा, उसकी मम्मी ने फील एट होम बेटा, अपना ही घर समझो, कंफर्टेबल रहो बेटा, कोई बात नहीं, अपना ही घर है ना। तो फील एट होम बेटा का क्या मतलब है? टू बी कंफर्टेबल। तो यानी यहाँ क्या आ जाएगा? एट होम। क्या आ जाएगा मेरे बच्चे? At home. He became a saint after abstaining. अब देखो वर्ड क्या है, abstaining dash all earthly possessions, यानी जितनी भी सांसारिक वस्तु है उसको खत्म कर दिया उसने, यानी उसने क्या कर दिया? रोक दिया। क्या कर दिया मेरे बच्चे? रोकना। रोकना क्या होता है? सांसारिक सुख को उसने त्याग दिया और उसने क्या कर दिया? सेंट बन गया, और साधु बन गया, संत बन गया, है ना। तो क्या है, एब्सटेन के साथ किसका इस्तेमाल होता है मेरे बच्चे? फ्रॉम का इस्तेमाल होता है। किसका इस्तेमाल होता है? फ्रॉम का इस्तेमाल होता है। इसी जैसे कुछ और वर्ड हैं जिनके साथ फ्रॉम का इस्तेमाल होता है, that is refrain, desist, prohibit, prevent. देखो मैंने एक के साथ आपको पांच शब्द सिखा दिए, रिफ्रेन, डेजिस्ट, प्रोहिबिट और prevent. I prevent him from doing this, prohibit him from doing this, desist him from doing this, refrain him from doing this. The kids abstained themselves from watching TV in exam time. यानी जब exam टाइम था तो बच्चों ने अपने आप को रोक लिया किससे? टीवी देखने से, क्योंकि एग्जाम आ रहे थे, सिर पर थे एग्जाम, और वो एग्जाम को क्लियर करना चाहते थे, अच्छा पेपर क्लियर करना चाहते थे। तो भैया सीधी सी बात है, उन्होंने अपने आप को किससे रोका? टीवी देखने से। किससे रोका? टीवी देखने से। चलें दसवें, दसवें पे चलें। The use of atomic weapons will be baneful dash the mankind. Baneful का मतलब होता है हार्मफुल। क्या मतलब होता है इसका? हानिकारक। बापू हमारा हानिकारक है। कैसा है? हानिकारक। तो हार्मफुल क्या होगा इसका मतलब? हार्मफुल। तो क्या है? The use of atomic weapons will be harmful dash the mankind. तो सीधी सी बात है, इसके साथ बेनफुल के साथ किसका इस्तेमाल होता है? टू का इस्तेमाल होता है। किसका इस्तेमाल होता है मेरे बच्चे? टू का इस्तेमाल होता है। किसका इस्तेमाल होता है? टू का इस्तेमाल होता है। हार्मफुल टू किसके लिए हार्मफुल है? हार्मफुल टू। हार्मफुल किसके लिए? मैनकाइंड के लिए। तो हार्मफुल, इसके देखो बेनफुल का मतलब हार्मफुल है, मतलब भी एक ही है, और जहां सेंटेंस में आया मतलब एक ही है, तो ये चेंज नहीं किया ना, इसने अपने आप को फ्रेजल वर्ब की तरह नहीं बनाया ना। तो भैया यही अंतर होता है फिक्स PREPOSITION में और फ्रेजल वर्ब में, ठीक है। इनके जैसे और जो वर्ड है वो कौन कौन से हैं? Harmful, determined, detrimental, injurious, pernicious, disastrous. तो सबके साथ किसका इस्तेमाल होता है? टू का इस्तेमाल होता है। किसके साथ इस्तेमाल होता है सबका? टू के साथ इस्तेमाल होता है। किसके साथ? टू इसके साथ, सभी के साथ इस्तेमाल होता है। किसके साथ? जैसे baneful to, harmful to, detrimental to, injurious to, pernicious to, disastrous to. हो जाएगा ये, हो जाएगा। कहो बल्ले बल्ले और ले प्रभु का नाम और देखो अगला सेंटेंस।
The lower court acquitted him, the lower court acquitted him, acquitted him, acquitted का मतलब होता है किसी को दोष मुक्त कर देना। क्या कर देना? दोष मुक्त कर देना। कहने का क्या मतलब है कि सामने वाले पर कुछ चार्जेस लगे हुए थे, यानी क्रिमिनल क्रिमिनल चार्जेस थे, और जब कोर्ट में सुनवाई हुई तो भैया उसको अब दोष मुक्त कर दिया गया, एक्विट कर दिया गया, उसको माफ कर दिया गया, फ्री कर दिया गया। तो क्या कहता है ये, the lower court acquitted him dash the crime but another case was filed against him. जैसे ही वो छुटा, इतने में किसी और ने उसके खिलाफ दूसरा केस कर दिया। क्या कर दिया? दूसरा केस कर दिया। तो एक्विट का मतलब क्या होता है? फ्री होता है, फ्री होता है। तो एक्विट के साथ किसका इस्तेमाल होता है मेरे बच्चे? एक्विट के साथ ऑफ का इस्तेमाल होता है। किसका इस्तेमाल होता है? ऑफ का इस्तेमाल होता है, ठीक है। इसके जो दो ऑपोजिट है, यानी जहां तो दोष मुक्त है वहां दोषारोपण करना, क्या करना? दोष लगाना। अब यहां क्या था, यहां पर ये दोष मुक्त हो गया था लेकिन किसी ने फिर दोष लगा दिया। तो ऑपोजिट कौन से वर्ड होते हैं? एक तो एक्यूज्ड होता है और एक होता है कन्विक्ट। और इनके साथ किसका इस्तेमाल होता है? ऑफ का इस्तेमाल होता है। इसके साथ भी किसका इस्तेमाल होता है? ऑफ। एक्यूज्ड और कन्विक्ट का जो मतलब होता है वो होता है दोष लगाना। क्या लगाना मेरे बच्चे? दोष लगाना, यानी यानी दोषारोपण करना। क्या करना? दोषारोपण करना। लेकिन जब एक्विट की बात करते हैं तो इसका क्या मतलब होता है? दोष मुक्त करना। क्या करना? दोष मुक्त करना। और इन तीनों के साथ ही क्या आएगा? इन तीनों के साथ ही जो प्रीपोजिशन यूज होगा वो यूज होगा ऑफ। कौन सा यूज होगा? ऑफ होगा, है ना। मतलब चेंज नहीं हुआ है। अगर मैं कहता था lower lower court convicted him, यानी लोअर कोर्ट ने उसे दोषी माना है, convicted him of the crime, यानी उन्होंने उसे उस क्राइम का दोषी माना है, ठीक है। तो यहां पर यह सेंटेंस सही हो जाता, वहां पर भी सही हो जाता, मीनिंग उसका चेंज नहीं होता। यही चेंज होता है, आप यही आपका जो प्रीपोजिशनल फ्रेज होता है इसके मजे यही होते हैं, अपने मीनिंग को चेंज नहीं करता, ठीक है। चलो बारहवें पे चलो। The lawyer was not well acquainted dash the new rules. ये एक्वेंटेड बहुत आता है, ये एक्वेंटेड जो है ये भैया हमें बहुत परेशान करते हैं, लेकिन आज के बाद ये आपको कभी परेशान नहीं करेगा। एक्वेंटेड के साथ हमेशा, एक्वेंटेड का मतलब होता है to be aware of something. क्या मतलब होता है एक्वेंटेड का? To be aware of something, है ना। तो ये क्या कहता है, the lawyer was not well acquainted, यानी वो अच्छे से अवेयर नहीं था किसका? New rules, thereby lost the case, इसलिए वो हार गया केस में, क्योंकि वो नए रूल्स से परिचित नहीं था, इसलिए वो हार गया। तो एक्वेंटेड के साथ हमेशा किसका इस्तेमाल होता है? देखिए एक्वेंटेड के साथ हमेशा इस्तेमाल होता है विद का। किसका इस्तेमाल होता है मेरे बच्चे? विद का। अब क्या है ये, the lawyer was not well acquainted with new rules, यानी वो नए रूल से परिचित नहीं था। हम कहते हैं नए रूल से परिचित नहीं था, तो से की वहां पर कौन टोन दे रहा है? विद दे रहा है। कौन दे रहा है? विद दे रहा है। लेकिन जब हम बात करेंगे फैमिलियर की, तो फैमिलियर भी एक वर्ड है। यहां देखो, the lawyer was not well familiar with. अब यहां फैमिलियर विद नहीं आएगा, फैमिलियर जब आएगा तो क्या आ जाएगा मेरे बच्चे? टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा? टू आ जाएगा। देखो तीनों के साथ। और अवेयर का भी मतलब क्या होता है? टू बी अवेयर, लेकिन अवेयर के साथ क्या आ जाता है? ऑफ आ जाता है। क्या आ जाता है? अवेयर के साथ ऑफ आ जाता है। यानी एक्वेंटेड के साथ विद, फैमिलियर के साथ टू अवेयर के साथ ऑफ, तीनों का ही मतलब अवेयर है। अवेयर खुद अपने साथ ऑफ को कैरी करता है, एक्वेंट अपने साथ विद को कैरी करता है, फैमिलियर अपने साथ टू को कैरी करता है। आज के बाद याद रहेगा आपको, मैं गारंटी लेता हूं। All the citizens must adhere dash the rules of the constitutions. यानी क्या होता है, एडहियर का मतलब क्या होता है, फॉलो करना या स्टिक। अब एक पीछे आया था ना word stick to something, stick के साथ टू का इस्तेमाल होता है, ये आपको पता है। अबाइड, अबाइड और अधीर, देखो ध्यान से, अधीर का मतलब क्या होता है, something to be stick to something, to be stick to something. तो अधीर का मतलब, अधीर का मतलब सेम हो गया स्टिकिंग, है ना, मतलब एक चिपक जाना किसी के साथ। तो all the citizen must adhere, यानी सभी सिटीजन के लिए जरूरी है कि वो फॉलो करें। क्या मतलब होता है, फॉलो करें, है ना। तो क्या आएगा, अधीर के साथ टू का इस्तेमाल होगा मेरे बच्चे। अबाइड का मतलब भी सेम होता है, उसके साथ बाय का इस्तेमाल होगा। Abide by the rules, you are abide by the rules, है ना, तुम बंधे हुए हो कानून से, तुम पालन करना पड़ेगा। स्टिक टू द रूल्स, तुम स्ट-, आ, आ, जो रूल्स हैं उससे स्टिक रहो, चिपके रहो, ठीक है। Stick to the rules, stick के साथ टू का, और कंप्लाई के साथ विद का। कंप्लाई का भी मतलब क्या होता है, टू फॉलो या stick something, to stick something, है ना, फॉलो करना। तो कंप्लाई के साथ विद का इस्तेमाल होता है। किसके साथ, देखो एक वर्ड से मैंने आपको कई वर्ड समझा दिए, सबका मीनिंग एक ही है, लेकिन सबके साथ अलग अलग प्रीपोजिशंस आ रहे हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट पर, listening to his story is akin dash reading a good adventure novel. यानी क्या कहता है ये, एकिन का मतलब होता है सिमिलर टू। क्या मतलब होता है, सिमिलर टू। यानी एक ऐसे जैसे होता है ना कई बार कि कोई भाई तुमसे, तुम किसी से कहानी सुन रहे हो तो कई बार तुम अपने मन में बना लेते हो यार इससे कहानी सुनने का मतलब है इस नोवेल पढ़ना, मतलब क्या है वो इतना बोर करेगा कि भाई वो पता नहीं, मतलब वो पूरी नोवेल सुना देगा, ये इतना बकवास फेंकता है ना, ठीक है, वो पूरी नोवेल सुना देगा। तो एकिन का मतलब क्या होता है, सिमिलर टू, है ना, सेम, सिमिलर <coughs> हो जाएगा ये वाला। चलो ले-, अब एकिन के साथ किसका इस्तेमाल होता है, एकिन के साथ होता है मेरे बच्चे टू का। आपने देखा होगा मैक्सिमम जो प्रीपोजिशन टू कैरी करते हैं, क्या कैरी करते हैं, टू कैरी करते हैं। Listening to his stories akin to reading a good adventure novel, यानी वो सिमिलर है किसके, सिमिलर टू बोलते हैं ना हम लोग, सिमिलर टू बोलते हैं, तो वो सिमिलर है किसके, reading a good adventure novel के, यानी या तो उसकी पॉजिटिव एबिलिटी चल रही है, यानी एक अच्छा सा एडवेंचर नोवल पढ़ने के बराबर है उसकी कहानी को सुनना, है ना। तो के बराबर यानी सिमिलर टू, उसके जैसा, उसके जैसा, तो यहां पर क्या आ गया मेरे बच्चे, टू आ जाएगा। अगला देखो, the teacher ordered the students not to elude. Elude का मतलब होता है सहायता लेना। क्या करना, सहायता लेना। भाई आपने किसी से डायरेक्शन पूछा, आप जा रहे थे गाड़ी में, आपने किसी से डायरेक्शन पूछा, उसने आपको रेफर कर दिया पॉइंट को, यानी इसका रेफर भी हो सकता है। इसका मतलब क्या हो सकता है, रेफर भी हो सकता है, उसने, आ, रेफर कर दिया, या आप उससे मदद ले रहे हैं, सहायता लेना, आ, हेल्प लेना, ठीक है, टेक हेल्प। इंडिकेट भी हो सकता है, इसका मतलब इंडिकेटिंग करना। उसने क्या किया, उंगली से इंडिकेट कर दिया डायरेक्शन, भाई वहां से चला जी, वहां से, हाँ ठीक है। The teacher ordered the student not to allude any online sources in their research paper. अब एल्यूड के साथ हमेशा इस्तेमाल होता है टू का। हम कहते हैं ना refer to, he refer to, he refer to the direction, he refer to the direction. Allude का भी मतलब क्या होता है, एल्यूड का मतलब भी क्या होता है, रेफर करना या हेल्प लेना। तो इससे भी साथ किसका इस्तेमाल होता है, टू का इस्तेमाल होता है मेरे बच्चे। किसका इस्तेमाल होता है, टू का इस्तेमाल होता है। चलें नेक्स्ट पर, चलिए। It is tough to show loyalty to atone dash her sins. तो एटॉन का क्या मतलब होता है, देखिए क्षतिपूर्ति करना। क्या करना, क्षतिपूर्ति करना, यानी आपने जो पाप किया है उस अब जो आपने पाप कर दिया उसको तो पूरा नहीं किया जा सकता ना, लेकिन उसकी माफी, लेकिन उसकी क्या माफी, क्षतिपूर्ति। भाई जो हो गया हो गया, आप माफी कैसे करोगे आप? भाई सीधी सी बात है, उसके बच्चे हैं तो उसके बच्चों की सहायता करोगे, फैमिली को सपोर्ट करोगे, है ना, ऐसे आप उसकी क्षतिपूर्ति कर रहे हो। जो एक्सीडेंट होना था हो गया, जो आदमी मरना था मर गया, उसके परिवार का मेन सदस्य था, अब उसकी क्षतिपूर्ति कैसे होगी? उनकी सहायता करके, उनको उनके बेनिफिट्स पूरे देकर, है ना। तो सीधी सी बात है। It is tough to show loyalty, बहुत, बहुत मुश्किल होता है लॉयल्टी दिखाना, to atone dash her sins, यानी अपने सिंस को, सिंस के प्रति जब आप लॉयल्टी दिखाने की कोशिश करते हो, अगर आपने कुछ गलत कर दिया उसके बाद अगर आप वफादारी दिखाने की कोशिश करते हो तो भाई साहब ये बहुत मुश्किल होता है। क्या होता है? बहुत मुश्किल होता है। इसलिए किसी का गलत मत किया करो, किसी का गलत मत किया करो। तो ये क्या कहता है? It is tough to show loyalty to atone. Atone के साथ हमेशा इस्तेमाल होता है मेरे बच्चे फॉर का। किसका इस्तेमाल होता है? एटॉन फॉर हर सिंस। क्या इस्तेमाल होता है? एटॉन फॉर हर सिंस। और एटॉन के साथ और जो वर्ड हैं जो बिल्कुल इसी का मतलब देते हैं क्षतिपूर्ति का, that is make, that is make. और मेकअप हम बोलते हैं मेकअप करना है ना, कंपेंसेट बोल सकते हैं इसको हम हिंदी, ये मीनिंग है इसके, कंपेंसेट इसका मीनिंग है क्षतिपूर्ति करना है ना। Don't go by his appearance, he is capable dash accomplishing any task without any support. भाई उसके शक्ल पे मत जाइयो, <clears throat> वो पता नहीं क्या क्या कर दे, वो सारे टास्क कर सकता है, है ना। ये कहने का मतलब है इसका। अब केपेबल के साथ क्या आता है, देखिए केपेबल ऑफ, केपेबल के साथ किसका लगता है यूज? ऑफ का लगता है। एबिलिटी टू केपेबल ऑफ, अब जहां पर ये केपेबल ऑफ आ जाता है ना, याद रखिएगा जहां पर भी केपेबल ऑफ आ गया उसके बाद वर्ब की फोर्थ फॉर्म यूज होगी, that is verb की first form plus I N G. He is capable of doing this, he is capable of referring this, he is capable of reading English, he is capable of eating food, है ना। कहने का मतलब ये है। अब केपेबल, और इसी का एक और मतलब होता है एबल। एबल के साथ भी क्या लगता है, एबल के साथ, केपेबल के साथ तो ऑफ लगता है, केपेबल ऑफ, जहां पर केपेबल ऑफ आ जाए उसके साथ वर्ब की फोर्थ फॉर्म। सेंटेंस में ऐसे दिया होगा, अकम्प्लिशिंग दिया गया, आईएनजी लगा हुआ है, तो आपको पता चल गया ऑफ लगाना है। अगर यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती, क्या होती मेरे बच्चे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती, क्या होती, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो आपका क्या आ जाता, आपका एबल आ जाता। क्या आ जाता, वहां एबल होता, यहां एबल होता, यहां तो आपका एबल आ जाता, और एबल आ जाता तो यहां आपका टू आ जाता, और यहां वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती। क्या होती, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती। क्या कहने का मतलब है, केपेबल और एबल दोनों का मतलब एक जैसा है। अंतर क्या है, केपेबल के साथ ऑफ लगता है, एबल के साथ टू लगता है। जहां केपेबल ऑफ आ जाता है वहां वर्ब की फोर्थ फॉर्म होती है, और जहां एबल टू आ जाता है वहां वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो जाती है। जैसे they are able to read English, they are able to read English, है ना। His ability to read and write at a same sentence और समथिंग, एबिलिटी आ गया और टू आ गया, एबिलिटी और टू के साथ बाद भी क्या आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। क्या आती है मेरे बच्चे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। आ गया समझ में ये वाला।
चलिए लास्ट स्लाइड आज की, ये लास्ट स्लाइड है। You will get a salary increase commensurate dash your news, new responsibilities and work. Commensurate का मतलब होता है टू बी फिट। आपकी फिटनेस को देखकर, आपके कामों को देखकर, आपके वर्क को देखकर हम आपकी नई सैलरी बढ़ाएंगे। तो कमेंसरेट के साथ क्या आता है, हमेशा टू का इस्तेमाल होता है। किसका इस्तेमाल होता है मेरे बच्चे? टू का इस्तेमाल होता है। ये वर्ड याद कर लेना, ये कई बार आता है आपका, ये ब्लैंक में कई बार पूछा जाता है। You will get a salary increase commensurate to your responsibility and work, यानी सिमिलर टू, मतलब कहने का मतलब क्या है भाई, अगर तुम फिट हो तो तुम्हारे भाई तुमने काम अच्छा किया तो तुम्हें सैलरी मिल जाएगी। यहाँ क्या मतलब दे रहा है, दैट यू आर फिट। यहाँ पर क्या होता है, fit according to, according to, यहाँ, यहाँ पर क्या मीनिंग दे रहा है, अकॉर्डिंग टू का मतलब दे रहा है। क्या दे रहा है मेरे बच्चे, according to, according to your new responsibilities and work, यानी तुम्हें जो नई रिस्पॉन्सिबिलिटी थोपी गई है उसके अनुसार तुम्हारी सैलरी बढ़ाई जाएगी। As the market is invested, infested, dash frauds, a surveillance is required. Filled. Infested का क्या मतलब होता है? Filled, भरा हुआ। मार्केट किससे भरा हुआ है? धोखेबाजों से। किससे भरा हुआ है? धोखेबाजों से। फिल्ड क्या आएगा? Filled, invested with, filled, invest with, सीधी सी बात है, फिल्ड विद, भरा हुआ होना। किससे भरा हुआ होना? धोखेबाजों से भरा हुआ होना। और इस जैसे और जो वर्ड होते हैं वो होता है बिसेट, स्वैम्प, टीम्ड। तीनों का ही मतलब क्या होता है? फील्ड। याद कर लेना, कई बार ये भी आते हैं आपसे, बड़े लेवल के एग्जामों में, सीडीएस में पूछा जा सकता है, एनडीए में पूछा जा सकता है। बीसेट, स्वैम्प, टीम, तीनों का ही मतलब क्या है? फील्ड। तीनों ही मतलब देते हैं इन्फेस्ट, इन्फेस्ट का। किसका मतलब देते हैं तीनों? इन्फेस्ट का। और तीनों के साथ ही जो PREPOSITION यूज होती है that is with. Okay, that is with, यानी मार्केट किससे भरी हुई है, तो आप लोग थोड़ा सा आइडिया लगा के कर सकते हैं, ठीक है। द इंडस्ट्री वाज अनेबल टू कैटर, क्या है? Industry was unable to cater dash services to people. Cater का मतलब होता है सेवा करना। क्या करना? टू सर्व, टू सर्व, है ना, टू सर्व। तो क्या है? द इंडस्ट्री वाज अनेबल टू कैटर डैश सर्विस टू पीपल, तो इसका मतलब टू, टू सर्व हो गया। तो ये क्या कहता है? No preposition after serve but cater will be followed by to. कहने का क्या मतलब है, देखो ध्यान से। द इंडस्ट्री वाज अनेबल टू सर्व, अगर यहां सर्व होता, कैटर की जगह क्या होता, सर्व होता, तो इसके बाद कोई भी PREPOSITION नहीं आती। याद रखना ये बात, मैं बहुत अच्छा रूल बता रहा हूं आपको, कोई नहीं बताएगा आपको। द इंडस्ट्री वाज अनेबल टू सर्व आता, सर्व सर्विसेज टू पीपल, तो यहां पर कोई भी PREPOSITION नहीं आती, यानी सर्व सर्विसेज होता। लेकिन अब यहां कैटर है, तो कैटर के साथ किसका फॉलो होगा मेरे बच्चे? टू का। Cater to service to people, यानी क्या कहता है? द इंडस्ट्री वाज अनेबल टू कैटर टू सर्विसेज टू पीपल, यानी वो सर्विस अपनी प्रोवाइड नहीं कर रही। और प्रोवाइड आ जाए, मान लो यहां प्रोवाइड आ जाए, कैटर की जगह क्या आ जाए? प्रोवाइड आ जाए, तो प्रोवाइड विद। तीनों का ही मतलब क्या है? सर्व करना, सर्व करना, और तीनों के साथ अलग-अलग आ गई। इसके साथ तो कुछ भी नहीं आएगा, सर्व, सर्व के साथ कुछ भी नहीं आएगा, सर्व खुद यूज हो रहा है सेंटेंस में तो कुछ भी नहीं। कैटर आएगा तो टू आएगा, और प्रोवाइड आएगा तो विद आएगा। ये थे आपके इंपॉर्टेंट ट्वेंटी फिक्स PREPOSITIONS जो आपके हर एग्जाम में आते हैं, इनको छोड़ना नहीं है, जो मैंने आपको ऑलरेडी करवा दिया विद मतलब, ठीक है। मैं आशा करता हूं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, ठीक है। दैट्स ऑल फॉर टुडे। वेट कीजिएगा अगली वीडियो का, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।